हेलो फ्रेंड, मैं Lingaraj Patel आप सबका स्वागत करता हूं। आज मैं आप सबके लिए और एक नया रेसिपी लेके आया हूं। आज हम बनाएंगे mumfalli ki kadhi. तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, ये है मूंगफली। हमने इसको कढ़ाई में हल्का सा भून लिया है और इसका छिलका को निकाल दिया है। अभी हम इसको डालेंगे मिक्सी में। इसके बाद हम इसका ऊपर डालेंगे थोड़ा सा दही, दो चम्मच पास पास। अब इसका ऊपर डालेंगे धनिया पत्ता, एक हरी मिर्ची, एकदम हल्का सा पानी और इसको अच्छी तरह से पीस लेंगे। ये देखिए हमारा पेस्ट रेडी है। ये हमने एक टमाटर को काट लिया है, इसका बीज को निकाल दिया था और ये दो आलू इसको भी काट लिया है। अभी हम एक कढ़ाई में लेंगे थोड़ा सा गाय का घी और घी जब अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा अभी हम इसमें आलू को डाल देंगे और इसको फ्राई कर लेंगे। आलू में जब तक अच्छा सा कलर ना आ जाए तब तक इसे फ्राई करते रहना है। जब तक ये फ्राई हो रहा है हम दही को घोल लेते हैं। ये हमने चार चम्मच दही लिया है और इसमें आधा ग्लास पास पास पानी डाल दिया है। अभी हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। चलिए आलू को भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए इसमें बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। आप वैसे बिना आलू का प्लेन कढ़ी भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें आलू का यूज किया है, इसीलिए ये कढ़ी खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। आलू को निकालने के बाद उसी कढ़ाई में थोड़ा सा घी बचा था, उसमें हम थोड़ा सा गोटा जीरा डाल देंगे, एक हरी मिर्ची, खूब सारा कढ़ी पत्ता और थोड़ा सा हींग। इसके बाद इसमें डालेंगे काटा हुआ टमाटर और सारे चीज़ों को अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। हमें टमाटर को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस इतना ही फ्राई करना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा पेस्ट जो हमने बना के रेडी किया था। चलिए अब हम इसको भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और इसको भी फ्राई कर लेते हैं। इसको तीन से चार मिनट हो गया है फ्राई करते करते। अभी हम इसका ऊपर डालेंगे दही, जिसको हमने घोल के रखा था। सारा दही को इसमें डाल देंगे और डालने के बाद अच्छी तरह से इसको इसमें मिक्स कर लेंगे। हमने इस कढ़ी को नवरात्रि का उपवास में खाने के लिए बनाया है, इसीलिए इसमें कोई भी मसाला का यूज नहीं किया है। अभी हम इसमें हल्का सा नमक डाल देंगे, वो भी सेंधा नमक। और नमक को डालने के बाद इसको अच्छी तरह से और एक बार मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसी स्टेज में इसमें ऐड करेंगे हमारा फ्राई किया हुआ आलू। आप चाहे तो ये कढ़ी को बिना आलू का भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें आलू ऐड किया है क्योंकि हम जब कढ़ी को खाएंगे और एक एक आलू हमारा मुंह में जाएगा तो ये बहुत ही अच्छा लगेगा। अभी हम इसमें आधा ग्लास पास पास पानी डाल देंगे। अब पानी को डालने के बाद फिर एक बार अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे।
आपको अगर पतला कढ़ी खाना है तो आप और थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। चलिए अब इसको ढक देते हैं। चार से पाँच मिनट हो गया है। ये देखिए इसमें कैसे उबाल आ रहा है। हमारा आलू भी अच्छी तरह से पक गया होगा। अभी और इसको ढकना नहीं है, इसको ऐसे ही तीन से चार मिनट खुला में पकाएंगे। हमारा कढ़ी और भी ज़्यादा गाढ़ा हो गया है और एकदम रेडी हो गया है। अभी हम इसी स्टेज तक इसको रखेंगे और इसको गरम-गरम प्लेट में सर्व करेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा कढ़ी बन के रेडी हो गया है। आप इसको रोटी के साथ, चावल के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। आप इसको mumfalli ki kadhi भी बोल सकते हैं या फिर आलू और mumfalli ki kadhi भी बोल सकते हैं। दोस्तों आज का ये मेरा रेसिपी आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसी तरह की अच्छी अच्छी रेसिपी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं हमारा नेक्स्ट वीडियो में और एक नया रेसिपी के साथ। Thank you so much.